गांधी के फोटो के इस्तमाल से हुए विवाद पर अब केंद्र सरकार सतर्क हो गई है केंद्र ने राज सरकारों को आदेश दिया है कि वो गांधी के स्केच, फोटो या लोगो और उनसे जुड़ी कोई भी चीज जैसे चश्मा, चर्खा या घड़ी का सारवजनिक सौचाले, कूड़ेदान या किसी अन्य गंदी जगह पर इस्तमाल ना करे हाल ही में पेजल और स्वच्छता मंत्रवाले ने सभी स्वच्छता इंचार्ज को एडवाईजरी जारी की है इसके मताबिक ये कदम इसले उठाय जा रहा है क्योंकि स्वच्छ भारत मिशिन प्रोग्राम को लागू करते समय किसी की भावनाएं आहत न हो मंत्रवाले ने विभाग प्रमुकों को ये दिशानर देश सभी जिला और अन्य संबंदित अधिकारियों को जारी करने के लिए कहा है असल में 36गर हाई कोट में बदरुद्दीन कुरैशी नाम के एक शखस ने एक याचिका दायर की याचिका में गंधी जगहों पर बने सारवजनिक सौचालेओं की दीवारों पर गांधी जी तस्वीरें, स्केच और उनसे जुड़ी चीजों के इस्तमाल का विरोध किया गया है हाला कि कोट ने ये याचिका खारश कर दी है और कहा हमें नहीं लगता कि ये महात्मा गंधी का अपमान है हाला कि कोट ने ये भी कहा कि भारत सरकार को ये सुनश्यक करना चाहिए कि किसी जगह गंधी की तस्वीर का इस्तमाल हो रहा है तो उनका अपमान नहो ऐसे में केंद्र का ये आदेश गांधी के इस्तमाल को लेकर सतरकता बरतने जैसी है